मीना कुमारी से धरवेंदर के नजडिक्यों भाली बात से खबा कामाल अमरोही ने बदला लेने की ठानी थी कहते हैं यही वज़ा थी कि साल 1983 में आई फिलिम रजिया सुल्तान में कामाल आमरोही ने ऐसा सीन रखा था जिसमें धर्वेंदर का मुँ काला किया जाना था जी हो आपने बिलकुल सही सुना बॉली बूट के लेजेंडरी स्टार धर्वेंदर से जुरे धीरो खिस्तों में लेक्टर की तारीफ एक्टर की लाइफ से जुरा एक इंडिस्टिंग किस्ता आज हम आपको बठाएंगी एक इसा है धर्वेंदर और फिल्म इंडिस्टिंग की नाम से फैमर स्वी मीना कुमारी से चुरा हुआ ऐसा कहा जाता है कि धर्वेंदर की केरियर को शाहिद देने वाले कोई आज नहीं मीना कुमारी थी एसल में मीना कुमारी एक समय इंडिस्टिंग की चोटी की एक्टर्स थी और उनका होना ही फिल्मों के सुपर हीट होने की गारेंटी माना जाता था ब्रहरा जो कि साज हम आपको सुनाने जा रहे हैं मिना कुमारीा। और हमेइन की एक फिल्म से जुरा हुआ है कहते हैं यह पिल्म थी शाल उनिस्टोफ श्यास्त में आया था वग इस फिल्म का नाम था फूल और पत्थर। इस फिल्म में धरबंदर और मीना कुमारी की जूरी दर्शकों को देखने को मिली थी वह इस फिल्म के रिलीज के साथ दो और बात एक साथ हुई थी पहले ही कि इस फिल्म में धरबंदर सबसे पहली बार एक्षण हिरो की रूप में जिराय थी वह इस फिल्म के रिलीज के सा तो मीडिया रिपोर्ट रक्सर या यू समझे लिजे मीडिया रिपोर्ट में इसादावा किया जाता है कि मीना कुमारी से दर्वेंदर की नजीजिक्यों वाली बात से खाफा कमाल अम्रोही ने बदला लेने की ठानी थी कहते हैं यह वोज़ा थी कि साल 1983 में आई फिरिम रजिया सुल्तान में कमाल ने एक सिंद रखा था जिसमें धर्वेंदर को मुग कला किया जना था और यह सब धर्वेंदर से बदले लेने की नियत से किया गया था खेर दर्वेंदर और मिना कुमारी की अफियर लॉब स्टोरी तीन सालों तक चला और मिना कुमारी हुआ भी नित्री थी जो धर्वेंदर को इंडिस्ट्री में चनले बुलने का तरीका सिखाया था और कमाल अम्रोही मिना कुमारी की पती थी मीना कुमारी कामाल अमरी पर कुछ इस तरह फिदा हुई that he needs a कामल आमरोह से साधी कर लिए खैर उसके बाद मिना कुमारी की चिंदकी में धरम जी भी आये थे खैर आखरी में धरम जी से जब दिल टूटा मिना कुमारी को तो नसी के हालत में रहने लगे और इतना नसा करने लगे कि आखरी समय में उन्हें फैफडा हो गया गले के